और मैं भी नौकर्यूं आप लोगों की अगर मैं प्रिदान मंतरी बिनुगी तो मैं आप लोगों की नोकरूं नेता राजा नहीं होता है जो भी नेता होता है वह आप सब को परशान करोगे ना तो देख लो अभी वह लंका जली रही है कभी इंदुस्तान भी उसी में जल ज दर्म दर्म क्या करेंगी थे सब्सक्राइब कुछ सवाल है या अगर देश बड़ा है तो देश के लिए क्या किया कि हमारे देश पर धबा है कि छोटा सा 11 साल बच्चा एक जोहां बिहार को जहां वो खुद पढ़ाता है ऑप पैसे कमा के लाता है और उसके बाप उसके प लेकिन जो हमारे बिहार के अपनी नाकामी पर हसर है अपने आप पर लगाए उस पर हसर है तो बहुत शरम की बात है हिंदुस्तान के लिए जह हमारे देश सोने की चिडिया कहा जाता था अब हमारे देश में एजुकेशन इंडेक्स ऐसे कहा जा रहे निचे चला गया एक दम इसलिए तो कहते हैं कि हमारे इंटुस्तान में इतने गरीब लोग इसलिए हमारे देश में इतनी गरीब है बच्चे ने कहा है आप ने भी काया कि दारू पी जाता बिल्कुल भी और चोरी नहीं होती है गुंडाराज मुक्त है लेकिन असलियत में जाके देखे तो माहा द देखती है राजनीति को तो गलत नजरी से देखती हूं लेकिन राजनीते जिस चेज के लिए बनी है वह सही के लिए बनी है जो जोटे-वोटे हैं उन्होंने गलत कर दिया है लेकिन अपने आपने आपको जारा देर तक बैठने करें कि लिए जूट जूट बोलते जाते हैं लेकिन पॉलिटिक सची जीज आप लोग राजनीती पर भरोसा करिए नेताओं पर मत करिए राजनीती पर करिए क्योंकि हमारी जो फेंडमेंटर राइट से हमारे हमारे अधिकार है हमारा सविधान है यह सब बहुत अच्छे ने पूरी हूं लेकिन मौक एक होता है समय क्या करता है कि इतनी कोशिश करूंगी कि मैं जूट के साथ नहीं सच के साथ ही आज कल जो देश का यूबा किस तरफ जा रहे हैं रोजगारूने मिलनी रहे हैं कभी होता था कि मंदिरों की बिनार तोड़े जाते थे अब हो रहा है क कि मुसल्मानों के मस्जद उनके मिनार तोड़े जा रहे हैं मैं तो मुदी जी मेरे पास आपके लिए कुछ सवाल है देश बढ़ा है अगर देश बढ़ा है तो देश के लिए क्या किया महंगाई खतम हुई बेरोजगारी घतम हुई काला धनाया या फिर धरम से हमारा दि देश को डवलप करने के लिए धर्म क्या करेंगे माल लिया हमारे धर्म बहुत अच्छे सारे घ्रम सबके नहीं होते हैं लेकिन हम लोगों नहीं तुम्हां रखा और बाता भी है और नहीं तो एक सक्ति है नाहीं हो जीज़ी जो चाहे हमारे गुरु नानक देव जी ओ और कि अपने आपको पचास लोगों को फॉरबट कीजिए तो आपको यह फाइदा होगा जो कि अब कर देजिए कि आप अगर हम बगवान को बगवान आपको फॉरवट करते जिए आरे बगवान कि हमारे एक्जाम रूम में सब्सक्राइब करेंगे कि भगवान बन क्या जाएंगे लोगों को बेजा दूसरे लोगों को भी तुम अपने थोड़ा दिमाग लगा यह चीज होती है सोचने के लिए किस से क्या होगा यह नहीं कि लोगों को भक्ति में डाल दो एक्जैम कोई बात नहीं जागरन में बैठ लोगों को तो क्या रहा है खुद तो पढ़े होंगे ढंक से दूसरों को मेरी पढ़ने दे रहें आपको क्या लगता है आने वाले प्यूचर में देश का भी वाद धरम के भागेगा जिस तरह से मूदी जी कर रहे हैं नहिरू जी को आप गाली देते हैं इंद्रा जी को अ हैं आपने आपने तो इतना कुछ भी नहीं किया है नहरू जी ने रेल भेल और हमारी एर इंडिया यह सब बनाए भागडा नंगल डाम बनोंने करा है उत घाटन आप क्या करें आपने आस तक क्या किया है हमने आपको जिम्मेदारी दी थी महंगाई महंगाई बड़ी ना पैट्रोल बड़ा बड़ा बिजली का दाम बड़ा नमक जो भी हमारे सुविधा के लिए थी इस सारी चीजा तो बढ़ गई है जो आपके बदले दस्र लाएंगे आया एक दस्र क्या दस्र है और आप पाकिस्तान में जाके आप बिर्यानी खाते हैं उनके पाकिस्तान तो पाकिस्तान क्यों डरेगा लेकिन क्या गए तो नहीं सकते हैं अनभकते हैं तो जिब रवीश कुमार हमारे एक टीवी पूर्टर उनको छोड़ के वह कम से कम सच का सामना तो करते हैं देखें एडुकेशन उसके बाद हारी बेरोजगारी दूसरा तीसरा महंगारी यह तीन तक जो पहले बैटते थे अख़वा में लिखने के लिए कि हम इस लड़की का भला करेंगे न्यूज रिपोर्टर है पहले तो निउस रिपोर्टर सच करते हैं अब तो अगर हमारे को इसमें प्रॉफित हो रहा है तो करेंगे बना ने करेंगे ताज महल ममताज की याद मे मुझे देखिया है हिंदूस्तान में भूट गर्व कि मेरे देश ना में तो ताज महल किसे हो रहा हूं देखिये इस पर यह राजगर आने वाले लोग कहते हैं हमारे पास पेपर है आप आई एंगे हमारे देखिए ताज महल हमारा भाई उस जरम में भी क्या पेपर होते तक को सबस्क्राइब में तक पूरे नहीं है असलिए होते तो पूरे आप्र जी घ्यास बताया है का हुट हमारे जो इंडिया इससे बड़ी बिल्डिंग है तो हम देख सकते हैं मिनार है कि वहां पर भी हनुमान चालेशा पढ़ना मिन आता और अगर कहा जाए हनुमान जी को आप इतना तो परशान करोंगे ना तो देख लो अभी वे लंका चली रही है कभी इंदुस्तान भी उसी में जल जा सब्सक्राइब करने जाएं तो यह सब्सक्राइब करने जाएं नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल मैं अगर प्रधान मंतरी बनु आप लोगों की अश्रिवाद सगर मैं बनती हूं तो मैं सबसे पहले मैं एक देश की प्रधान मंतरी हूं प्रधान मंतरी के तौर पर मैं चलोंगी मैं एक धरम की प्रधान मंतरी नहीं हूं या एक धरम की राजा नहीं हूं मैं पूरा करना पड़ेगा आप जो कहेंगे वही का मैं करूंगी तो मैं दोनों की पहले बात करूंगी दोनों की आपस में सुनूंगी जिसके बात में थोड़ा लॉजिक होगा या जो सही कह रहा होगा करें तो में विचार करूंगी और फिर में विचार करोंगी और फिर अपने आपको देखोंगी तारीफ करना अलग बात है रोल लॉडल अलग बात होती है तारिफ तो मैं तो मोदी से करते हैं तो अलग होता है और पॉल्टीशन अलग होते हैं उनकी राजनीती अच्छी लगती है इसलिए उन्हें पसंद करते हूं पर्णा वह मेरे रोल मॉडल नहीं है मेरे रोल मॉडल इंद्रा घांडी जी है मेरे को मैंने वह लग बात है कि मैं के तारीफ करते हूं लाकिन मेरे रोल मॉडल नहीं है वो